आज के वीडियो हम बात करें ACER ASPIRE 7 के बारे में। ये लैपटॉप अभी ऑनलाइन मार्केट में अवेलेबल है और इसका रेटिंग बहुत ही अच्छा है। तो अगर आप ये लैपटॉप खरीदना सोच रहे हो तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए अब हम अपना वीडियो को शुरू करते हैं। अगर मैं बात करूँ प्रोसेसर की तो आपको इसमें देखने मिलता है आई फाइव नाइन्थ जनरेशन का डेस्कटॉप प्रोसेसर देखने मिलता है। प्रोसेसर भी दो टाइप की होती है, एक होती है डेस्कटॉप प्रोसेसर, एक होती है लैपटॉप प्रोसेसर। जो डेस्कटॉप प्रोसेसर होती है वो बहुत अधिक ही पावरफुल होती है। अगर मैं बात करूँ जीपीयू की तो आपको इसमें देखने मिलता है Nvidia GeForce G T X sixteen fifty D D R six type का ग्राफिक कार्ड आपको देखने मिलता है। जीपीयू की मदद से आपका गेमिंग परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा होने वाला है। अगर आप ट्रिपल ए टाइटल्स खेलते हो तो आपको ईजिली थर्टी एफ देखने मिला टेन एटी पी हाई सेटिंग्स पे, और अगर आप जी टी फाइव जैसा गेम खेलते हो एवं हाई सेटिंग्स पे टेन एटी पी पे तो आपको ईजिली सिक्सटी एफ देखने को मिल जाएगा। अगर मैं बात करूँ रैम की तो आपको इसमें देखने मिलता है eight G B twenty four hundred mega D D R four RAM देखने मिलता है, और आप इस रैम को थर्टी टू जी बी तक बढ़ा सकते हो, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। भाई लोग जब थर्टी टू जी बी तक आप बढ़ा लोगे ना रैम को, भाई गेमिंग परफॉर्मेंस इतना बढ़िया होने वाला है भाई हम क्या हम आपको बोले, आपको कोई भी गेम चला लो ईजिली चल जाएगा। साथ में आपका वीडियो एडिटिंग भी ईजिली हो जाएगा, कोडिंग तो भाई मक्खन की तरह होने वाला है। मैं बात करूँ स्टोरेज की तो आपको इसमें देखने मिलता है पाँच सौ बारह जी बी का P C I E N V M E S S D देखने मिलता है, जिसको आप एक्सपेंड भी कर सकते हो। अगर मैं बात करूँ कैश मेमोरी की, जो कि बहुत अधिक इंपॉर्टेंट होता है, जो कि आपका प्रोसेसर यूज़ करता है, तो आपको इस लैपटॉप में आपको एट एम बी की कैश मेमोरी आपको देखने मिलती है। अगर मैं बात करूँ पोर्ट्स और स्लॉट्स की तो आपको इसमें एक U S B two point zero का पोर्ट देखने मिलता है, दो U S B three point two का पोर्ट देखने मिलता है, एक U S B three point two type C देखने मिलता है, एक एच डी एम आई पोर्ट देखने मिलता है और एक आई जे फोर्टी फाइव का पोर्ट आपको देखने मिल जाता है। अगर मैं बात करूँ वाईफाई की तो ये लैपटॉप फाइव गीगाहर्ट्ज़ के वाईफाई को भी सपोर्ट करता है। अगर मैं बात करूँ स्क्रीन की तो आपको इसमें बहुत ही अच्छा क्वालिटी का आई पी एस डिस्प्ले आपको देखने मिलता है। अगर मैं बात करूँ सिक्योरिटी की तो आपको इसमें फिंगरप्रिंट देखने मिलता है। भाई लोग पासवर्ड तो कोई जान सकता है, भाई फिंगरप्रिंट कहाँ से लाओगे। अगर मैं बात करूँ कीबोर्ड की तो आपको इसमें बैकलाइट कीबोर्ड देखने मिलता है। अगर आप रात में अपना लैपटॉप को यूज़ करते हो तो आपको पता होगा कौन सी की कहाँ आपको किसी प्रकार का कोई भी डिफिकल्टीज देखने को नहीं मिलेगी। वही मैं वेट की बात बात करूँ तो इस लैपटॉप का टोटल वेट है टू पॉइंट वन के जी। वही मैं बात करूँ कूलिंग की तो ये लैपटॉप में बहुत अच्छा कूलिंग का सिस्टम दिया हुआ है, ये लैपटॉप बहुत ही जल्दी कूल हो सकती है। वही मैं बात करूँ चार्जर की तो आपको इसमें वन थर्टी फाइव वाट का फास्ट चार्जर आपको देखने मिल जाएगा। अगर मैं बात करूँ बैटरी बैकअप की तो आपको इजीली छः से सात घंटे का बैटरी बैकअप आपको मिलने वाला है नॉर्मल यूज़ पे। अगर आप गेमिंग करते हो तो आपको मैक्सिमम तीन से चार घंटे का बैटरी बैकअप आपको इजीली देखने को मिल जाएगा। अब मैं आप सबको बताता हूँ मैंने ACER ASPIRE 7 को आप सबको क्यों रिकमेंड किया, जबकि मैं एसर के लैपटॉप को रिकमेंड नहीं करता हूँ, क्योंकि एसर की जो कंपनी है ना वो ना सस्ते लैपटॉप जितनी भी होती है उसमें वो बढ़िया प्रोडक्ट लगाती नहीं है या फिर जो भी करती है वो सब बहुत जल्दी ख़राब होता है। पर उसके जो महंगे प्रोडक्ट आते हैं वो बहुत ही अच्छा परफॉर्म करते हैं और मार्केट वैल्यू उनका बहुत अच्छा है। जैसे ACER ASPIRE 7, इसमें जो प्रोडक्ट लगी हुई है अंदर में वो बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी की है और ये बहुत दिन चलेगा, ठीक है, ये ड्यूरेबल लैपटॉप्स है। तो अब मैं बताता हूँ मैंने ACER ASPIRE 7 को आप सबको क्यों रिकमेंड किया। सबसे बड़ी बात, इसमें बहुत अच्छा प्रोसेसर देखने मिलता है। इसमें आपको आई फाइव नाइन्थ जनरेशन का जो डेस्कटॉप प्रोसेसर देखने मिलता है, जो कि बहुत ही अच्छा आपको वैल्यू फॉर मनी मिलेगा और आपका सारा काम इस लैपटॉप में ईजिली हो जाएगा। एक गेमिंग लैपटॉप का जीपीयू उसका जान होता है और इसमें लगा हुआ है Nvidia GeForce G T X sixteen fifty D D R six का ग्राफिक कार्ड, जो कि एक बहुत ही पावरफुल ग्राफिक कार्ड है। आप इस ग्राफिक कार्ड में आपका जितना भी ट्रिपल ए टाइटल्स है आपको easily thirty F P S M high settings पे देखने को मिल जाएगा। वहीं अगर आप टेन एटी पे गेमिंग करोगे तो आपको इजीली सिक्सटी एफ आपको इजीली देखने को मिल जाएगा। इस लैपटॉप में आप रैम को थर्टी टू जीबी तक बढ़ा सकते हो। मतलब जब थर्टी टू जीबी का रैम लगा दोगे भाई गेम तो मक्खन की तरह चलेगा, आपको किसी प्रकार का कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगा। जितने भी गेम्स हैं ना भाई सब चल जाएंगे, ठीक है। मानते बहुत हैवी गेम भी चला दोगे ना, भले कम एफ पे चले पर आपका रन करेगा। वहीं मैं बात करें इस लैपटॉप के बैटरी बैकअप की, तो बहुत ही ज़बरदस्त आपको बैटरी बैकअप देखने को मिलने वाला। आराम से छः से सात घंटा नॉर्मल यूज़ पे चल जाएगा। अगर आप गेमिंग करते हो तो आपको मैक्सिमम चार घंटे का बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा, जो कि जो कि साठ हज़ार के नीचे के कोई भी लैपटॉप में आपको इतना बढ़िया बैटरी बैकअप आपको देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों मैं आपको एक बात बोलना चाहूँगा, अगर किसी दिन वीडियो नहीं आए तो भाई बुरा मत मानना, मैं एग्जाम स्टार्ट होने वाला है और जिसकी वजह से मैं थोड़ा एग्जाम का प्रिपरेशन में लगा हुआ हूँ। तो मैं हंड्रेड परसेंट अपना ट्राई करूँ कि हर एक दिन सुबह में आपको एक बढ़िया सा कंटेंट देखने को मिले। पर अगर किसी दिन वीडियो नहीं आती भाई प्लीज़ गुस्सा मत होना, ठीक है। एक और बात मैं आप सबको बोलना चाहूँगा, अगर आपको किसी प्रकार कोई क्वेश्चन है ना भाई मेल करो या फिर इंस्टाग्राम पर मैसेज करो, क्योंकि यूट्यूब में क्या फंडा हो गया भाई तुम कमेंट करते हो, मैं उस पर रिप्लाई करता हूँ और रिप्लाई ऑटो डिलीट हो जाती है। आपको बुरा लगता होगा भाई कि आपको ऐसा लगता होगा कि मैंने रिप्लाई नहीं किया, भाई लोग मैं हर एक कमेंट का रिप्लाई करता हूँ और एग्जाम अभी में चलने वाली है और उसमें भी मैं हर एक कमेंट का रिप्लाई करूँगा। अगर आप कमेंट करें तो आपको उसका रिप्लाई मिलेगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को जो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, कमेंट करके मुझे बताइए कि नेक्स्ट वीडियो में किस पे बनाऊँ। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।